आप सब आई होगा पढ़ देहोंगे चलिए अपनी टॉपिक पर आते हैं उम्मिद करते हैं बचों आपको क्लासेश पसंद आ रही होगी और आप इन्वार्मेंट की प्लास बहुत ही अच्छे से नोट्स बनाते हुए पढ़ रहे होगे आज का टॉपिक हमरा पालिसित्की कारक ही है लाश क्लास में हमने जल्वाय मंडली कारक जो जल्वाय मंडल का जो है फैक्टर देता है जैसे मौसम, तापमान, वर्शा, प्रकास, ये सब आता है वाय मंडल, वाय की गदिया, वाय की दिश्या, फिर अस्तला कुतिक कारक थे जिसमें उचाई, उचाई के धलान, भूमी का धलान, भूमी के उचाई, ये सब था, इसके बाद हम सभी मृदिय कारक में आते हैं, तो मृदिय कारक में मृदा से संब्दी चीजिए थे, मृदा की बनावट, मृदा का आकार, मृदा के प्रक आज का हम लोगों का चौथा जोथा जैविय कारक उसका अधियनाज की क्लास में करेंगे, तो देर जा करते हुए चलिए सबसे पहले, पहला पॉइंट स्राइब करते हैं, जैसा की जानते हैं, जैविय कारक मतलब होता है, जिसमें जीवन या जीन जन्तु या पेल बॉदों क कि पस्ति पी दिमान हो, वो जैविय कारक कहलाते हैं, और जिसमें जीवन नहीं होता है, वो आज़ाएगर होते हैं, तो जैविय कारक के अंतरगर देखिएगा, कहरा है जैनिय कार्वों के अंतरगर जीनित पेल पॉदों एवन जीन जन्तुमों की बेसभी नियाए आती है जैनका बनस्पतियों के संगठन व्रिधी, प्रजन, शरी की बायो मांतरी बनावता वरण के सीधे अत्मा परुक्ष प्रफाव से पड़ता है कितनी अची बात प्रजन पर जैन्तुमों की बेसभी नियाए आती है यानि कि जिनका वनस्पतियों के संगठन पर व्रिधी पर प्रजनन पर और देखेगा शरीप की बाहरे मांतरी बनावट के आखार पर बनावट के पर उनके वहां के वातारण का सिधा प्रभाव पड़ता हो जैविए कारक कहलाते हैं तो सबसे पहले जैविए कारण में देखना होगा कि संबधों के आखार पर जैविए कारण को निम्न प्रकार से बाटा जाए संबंध का मतलब पौदे का पौदे से संबंध और इसमें कौन पौर से जीवांते हैं सभी कारण करना होगा तो पहला पौइंट करा है पहला क्या है इसमें प्रकार जैविए कारण के दीन है किसी अथान पर रुपने वाले बाटा बनाते हुए चीवित रहते हैं की पौदे तथा मुर्धा में रहने वाले जो भी मृटी में जीव जलतू है या जो भी है आप क्या सकते हैं कि अब घठक हैं उनका पौदों के साथ बहुत ही अच्छा संबंध है वे पौदों को पोशर प्रदान करने का काम करते हैं पौदों को प्रिवत पूर्दान करन वन अस्पतु और संटों में बिल्कुल सही कोई पिजीफ जन्तु कोई बिजन्तु जो की पुल चाहरां काता हो बातνο pasture करो पुल यहां जत्तु आपको वनस्पत के आभलावर पर ढईकर तो जानने के लिए सबसे को देखना होगा कि चार दिलश्य प्रकाल के पारफिरी संब्ध बनाते हैं प्रत्योगिता प्रिक्तियोद्य मतलब अपना आपस में पौधों का पौधों से कंप्रिटिशन होता है कैसे जब भी कोई बड़ा पौधा होता तो चोटी पौधे को दबा देता है कोई ऐसा पौधा जिसमें प्र पौधे जोगी तो दिले दिले वा हुतना बिद्धी नहीं कर पाएगा तो यह आपस में पौधों सा पनाता हुटा प्वधा। बड़ा प्रियाज करता है तो यह प्रफिद्वत्य प्रध करने है उसके बाजें पर जीवता का मतलब होता है कि एक पौधा दूसरे पौधे इस goggle के सहारे ढले इक और उसको निल भटता रखे उसको कहते हैं पर जी भी पौधा कई पौध या से होते हैं जो पुदors वह सब्सक्राइब करते हैं अपना सब्सक्राइब से भोजन बनाने के लिए उनके पास ऐसे शंपता नहीं होती तो अमर वेलिस का सबसे अच्छा उदार है प्रतियों यहां पर पर जीवी का और पर जीवी में लैंग फैस्ट और आपका वेलों पूरा चंदर मिक्सम लेट सहाजीविता क्या होता है सहाजीविता मतलब होता है कि दो पौधे एक सास जीए कोई किसी को नुक्सान न पहुचाए उसको सहाजीविता कहते हैं जैसे आप देख पाते हैं कि एक बड़ा पौधा उसके सहारे दूसरा पौधा उसी के सहारे उस पर चार चार के उस पर आत करेगा उसमैं क्या हुगा एक तो धरातर पर चड़ों के सहारे उसको कहते हैं के नीकशे म achieved या पधोपन रिवरें हैं उनको कहते हैं हम सभी एंडोट्राफिका ठीक है यह आपको आजी मिलेगा फिर्टों को चीविता भी मिल्टों की जीविता मतला होना मतला दोनों को लेकिन एक उस्वे के सारे बड़ा हुचाना दो पॉध्य का अधिपातक्ता पहलाता है तो देकिता प्रत्योगिता वाजीविता साजीविता माईको राया मुदो जीविता और अधिपातक्ता यह किसी अफ्थान पर उपने वाले बहुतों बनस्मतियों में पारस्वरी संब सने भ années करते हैं कैसा दुद्धह कैसे गोवनस्मतिया एक जुस्रे से वाँ क蓌क्ता करके राखे ह травी नो में देखें तेके क्यों कि जो पर्द है बड़ा होगा जादा सक्षम होगा प्रकाश के जिए भोजन बनाने के लिए और वह जादा मजबूत होगा वह जादा आप दाफसे पाईगा यहां से कहारा है कि पौदों के पीछ हवापी जल्की प्रकाश के लिए पश्युक्टा होती है जिंप पॉदु में वाइब आधने रंचशे में को और अधन आधने वक्राहतšव बादकों शुरी इसनिवखर, आधन, इक शुजवार पतार से रंचश को होती है, अब परजीविता क्या है? परजीविता कातारपन यहां पर है कि दूसरे जीवपन निर्फन रोकर के रहना तो जो पौधा निर्फन रहेगा उपर परजी भी पौधा होगा लेकिन जिसपन निर्फन रहेगा वो पोशित पौधा कहलाता है इसके समझेगा वातावरण में कुछ कवक जिवारों यह विशारू कता कुछ आपक्ति भी जिव पौदे जैसे अबर वे लोरंकस, लोरंकस, औरोबैटी, बेरोनों पेरा, चंदन, भुविक्सान, कता रेफ्लेक्षिया, उतना अच्छा है, आजी परजीवी पौदे माने जाते हैं, तिक है अब देखेगा, प्रजीवीता हो गया, अब यहां पर देखेगा, सहर जीवीता, सहर जीवीता मतलब होता है, दो ऐसे पौदे, दो ऐसे जीवीता, जो एक दूसरे को नुकसान परचाए होगे, बिना या बिना एक दूसरे को नुकसान परचाए अपना जीवित रहते हैं, ligar अको बताया कि सी कोडिया साह्जिम इंडिया कशार्द काते हैं माइको वाइब आजा मौत माथ responsibility कवक जारों से धराताता इस फैला उथा कोड़ की थे कोड़ क्वेद् عن किप्षण डाएं पैडेंडेंडी जो भी धरातर का सद्विक सभ्सक्ति को दिखाया देता है, एंडोट्रोपिक पिस जमिन की अंदर पर्शक आ रहता है लेकिन जमीन की अंतर, धरातर की अंदर, वुसमें कुल का थे आखिर है, माया बॉराईजा है, चीर है, चीनी है, लिची है, रिस्पिक तो यहां बिला प्राइब रहे होगे, और अधिक पार अधिक्ता तो समझेगे मुर्टुप जिवता समझे गे तो इसमें कुल पौधी का नाम नहीं है, अधिक पारपता मत्रबुता है दो पौधु का इसादाना, वित्व किता मत्रपुता मुर्टु चीप ज़तु हो वह अ जूजा बनाएं था कारता था। अब देखे अगला पाल्ट थाम मुपर जैसे हम देखा था कि किसी अस्तान करुपने वारे वारस्कृत संबन्थ उसमें हम झाल पर भूति भी पिता पर जीवता सा जीवता माई को राजा मुझे देखे भी आधिवादफा। आप दूसरा पॉइंट आप सब्सक्राइब करना है, पौधर और मिर्ड़ा में रने वाले से उसके जीवों के बीच पारस्पुरिक संब्द पहुंत ही अच्छा पॉइंट है देखें लाकि मिर्ड़ा में कौण पॉइंट जीव रहते हैं, जीवाड़ों रहते हैं, विशाड़ों रहते हैं, कवक रहते हैं और आपका अपूदी रहता है यह सब क्या है, केरे मखोरे हैं से में नायमिटे, दोट्स है, केचुवा है, मेड़ा सब भूमी के अंतर रहते हैं यहां पर यह बताने का प्रयास करता है, कि पॉजे मुटा में रहने वाले सुखुल्जियों के साथ क्या पारसब्स परी सम्द्स है, वे सुखुल्जियों पैसे पॉजे के जड़ों के पीच यह पौदे पर रह लेते हैं और उहे लुखसान नहीं पहुंचाते हैं, यहां भूम की उर्वर्टा पढ़ाते हैं, जिससे पौदों की प्रिदी में सहायता मिलती है, लाइटेन दसना नाइट्री गरट जिवारों में मिट्टी की उर्वर्टा पढ़ाते हैं, तो यहां पर लाइटेन दसना नाइट्री गरट आप ध्यान रखेगा, यह मिट्टी की उ यह लगता और नुग्सान पहुचाते हैं उसको डिस्टरॉब करते हैं तो देखें वास सबसे पहला प्रेक्टर है चलने वालीपशू तो सभी को पता है चलने वालीपशू वन्सवतियों को चलते हैं तो गई सारे इया उन्हों कर देती हैं तो कई सारे कτε हैं आफसे बातु तो आघनिया और पूरशा कियों पौधे तरह मतल़Sop delay होते हैं बाटागया है कि कौन सा पशू या किन वर्ण मुद के पशु क्या खाते हैं तो सबसे पहला हम सभी का है वीचोल की नमीन रिक्षियों को खाने वाले पशुव मतलब जैसे ही वनस्पत में नवीन तहनी या नवीन पति उगी नहीं कि उसको खा लेंगे जन्तू वे जन्तू कौन है बकरी है भेड है उट है और हाथी यह उसको खा करके नस्ट कर देते हैं और पनफ में नहीं देते हैं तो यहां पर पर देखेगा शाकी पौधो वह घासो यानि कि ऐसे पौधे घास जैसे होते हैं उनको शाक प्रभित्य में रखा जाता है तो शाकी पौधो वह घासों को खाने वाले पशुव जिसमें छोटी-छोटी पौधे जो पैरों के लिज़े आ सकते हैं उनमें हैं खर्गोष, गा भाय, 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 बकडी, भेर, आध्म, ऐसे पशुव जो साकी पौधे या घास जैसे घास को नश्ट कर देते हैं खा करके या पैरों से रौंद करके फिर देखेगा तीसरा है इसमें पेर पौधो वह बीजा अंकुरण को खार कर यानि कि छोटी पेर पौधो को ख पशुव है, हाथी है, सुवर है, बंदर है तथा, मनुष्य है, तो आप देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से तीन प्रवित में, तीन प्रजात में पशुव रखे गए हैं चैरने वाले और वे किस प्रकार से बनस्पत को नुपसान पहुंचा गए हैं आगे बढ़ते हैं, दूसरा मुखे तत्य होता है बनस्पत्त अजीव जन्तों में संबंद का, जिसको परागर कहते हैं, परागर एक पौधे से दूसरे पौधे तर पहुंचने के लिए एक माध्या होती है जीव जन्तों या कह सकते हैं कीरे मकोरे, तो यहां पर कहला पौधे से दूसरे पौधे तो यहां पर उड़ने वाले पौधे तक परागर पहुंचाने का कारी यहां पर उडने वाले पीपतन के पौधे सकते हैं की जोगी तीतलियां करने जब होरे हैं वद्मक्षियां तो वे सवादान प्रताम करते दनते हैं ठीक है अब अग्या देखेगा फलो एवं बीजों का प्रकेडन कैसे उनको यह कसान से दूसरे थान पर पहुचा देते हैं तो यहां पर देखेगा बहुत स बीजों को अपने मल्क के साथ दूसरे इस्तामपर पहुचा देते हैं में जब वो मल्क प्याद करेंगे तो जहां पर खाय रहेंगे वहां से दूर जाएंगे तो इससे उस मल्क में बीज निकलेगा और बीज से नया पौधा बनेगा तो यहां पर देखेगा ज़ते लिए प्रीक्षा में कीट बखशी पाधे को क्यों खाते हैं तो यहाँ पर किट पतंगों को खाने के chicken नाइट्रोजन की पूर्ती करते हैं ठीक है नाइट्रोजन की पूर्ती करते हैं कि ठखशे पौधे और यहां पर इसलिए उनको खाते हैं कि कुछ भी से उनको नाइट्रोजन नहीं पाता और वे अपसार करके ऐसे जनव पर होते हैं जहां नाइट्रोजन की कमी होती है यानि इतने पॉइंट्स होते हैं और जैसे केरा मुख़त आता है पत्यां पुल जाती होगा उसमें यह लोग उसको खा लेते हैं तो यहाँ पर देखिए इतने अच्छे पॉइंट्स हैं इसको इसके इंसाट लेजिए फिर हम सभी पौधों के प्रकार करेंगे कि पौधे किस अस्थान पर उबते हैं और क्या नाम दिया जाता है अब हम सभी देखिए वे पौधों का पारिस्थी वर्दी करण के कैसे धरातल और पौधे अलग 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 वरण के अलग वरण में स्वयन पूर्ण लेते हैं और उनके वरण के अंसार कैसे वे अपने आपको धाल करके उसमें पनग जाते हैं उनका क्या विशेस नाम है उस इससे वे उगे और बढ़े हैं तो जलोद भीड जलोद भीड ऐसे पादे होते हैं जो दो प्रकास करें मतलब या कि यह उसी पर पनवते हैं इनकी जड़ें अंदर नहीं जाती है यहां पर देखेगा यह पौधे स्थिर प्लावी जो पानी में तो रहते हैं लेकिं इनकी जड़े मिर्दा में मिर्दा तक पहुंच जाती हैं आई जो पानी में तो रहता है कि जड़े मिर्दी तक पहुंच जाती है। प्पिर हैं अम्लोद भी यानि कि अमост से related ही कुछ होगा तो यहांँ पर देर था पॉद्वमियम्रदा के टालर्ग यानि जर मिर्दा अमलिय हो जाती है तो उसमें जो पैद्रीस जनुते हैं उनमें जो पौधे पनबते हैं, उनको अमलोद भी कहते हैं, तो अमली मृदा के कारण पौधों को सीमित मात्रा में जल उपलगत होता है, यानि लिम्टेर उनको पानी मिलता है, जल मिलता है, ऐसे पौधे अमली हो जाते हैं प्रभितिके, जिसलिए उनको अमलोद भी कहते है और अवनी ये मिल्दा में पनवते हैं फिर हैं साइक्डोफाइट्स ऐसे पॉदे कौन है? मिल्दा ताप क्रम के कारण पृधवी को सीमित मात्रा में जल उप्लब हो जाता है मतलब क्या है? मिल्टी में इतना ज़्यादा ताप होगा कि जल नस्ट हो जाएगा जल करके और पौदे को कम जल मिल पाएगा तो यहीं कहरा कि मिर्दा ताप्तरों मन के कारश पौदों को सेमित मात्रा में जल उपलग दोता है जल नस्ट हो जाता है ऐसे पौदे साइक्लोफाइट्स कहला है लवड मिर्दो उद्धित यानि कि पाड़ों की मात्रा इतनी अधिक हो जाए कि पोदो को सिमित मात्रा में जल उत्धित को भी लुड उत्भीर करते हैं और अमलोधित में मिर्दा अम लियो हो जाएगी तो अमलोधित और यहां is है कि मिर्दा जल में घुले लवड इतने लवड़ी हो जाएंगे कि जल सीवित मात्रा में मिलेगा तो लवड मुर्दो अधिर हो जाएंगा शैलोग भी इसपस्त है यान चक्टानों पर उखने वाले पौदे जो चक्टानों पर उखते हैं बालोग भी मतलब बजरी रेत या कि उपक्तव जाएंगे मरवस्त लोगे ये क्या है मरस लोग जाएंगे हैं मरेकी 9 में क्या औते हैं वो क्या होते हैं है मृष्क लोढ़जू भी तो से एक ला जरिया और समधविड आपको matter अब आपको पताया है बालबर समोधविड तो सम Nada को यहां की विए सब्सक्राइब विए इस कि आए इसे पौदों को हम सभी समोथ्वित पौदे करते हैं इसमोथित पौदे साइलोथ झिबद पौदे मौ पौदे बॉलक्रये महत्रपूर हैं तो इसको लिख ले जयेगा नोट करने जिए अच्छे सिनलह को लहना करने जिएगा इंपॉटेन्ट है आच कुछ important facts है जो लगन करना होता तो परना कथ्य है रंधों का खुलना और बंद करना यह परिशा मियारंगों को प्रस्वेक किस परिफर करता है तो प्रकाश करने पर करता है यह है क्या जब ही प्रकास पत्यों पर पढ़ता है तो पत्यों में जो नसीर होती हैं वहां पर सब्सक्राइब करते हैं तो यह फैक्स वही है रंद्रों की वज़े से ऐसा होता है तो रंद्रों का खुलना और बंद करना प्रकाश करता है यह सब्सक्राइब करता है अगला देखेगा सोयवीन एवां तंबाधु तो यह कौन से पौधे होते हैं अलक दीबतिकाली पौधे होते हैं यानि इनको भूप किया वश्यक्ता ज्यादा नहीं होती है तो दीबतिकाल और दीम्तिकालिका क्या आपको बताया गया था तो जो भी विद्धी पूरे प्रकाश करता होती है और उसमें को है जो तमबापू और सोय अबिशेगा चाइपने पूर्ण को क्या कहा जाता है ये बहुत मंदफूल है यानि कि ऐसे पौदे जो चाओ में पन पे चाओ प्रीय पौदे होते हैं तो उनको क्या करते हैं है अगला हुद महारूं-मारूप्रिक पौदों में प्राया पत्यां कांटें में बता जाती हैं, बिफुक्त सही ऐसा क्यों क्यों कि सूरी का जो भी वासपोद सर्जन होता है तो पतिया जब कांटे में बता जाती है तो उनमें जो भी जल रहता है जो भी आदता जो भी नमी जो भी मर्जूद रहता है पानी वर सूरी के प्रकास सूरी का प्रकास इसको नई सोख पाता है वो बास नई बस पाता और इसमें नमी मर्जूद रहती है तो अपने बानी की ओबषज दलिए कांटें में परवरते हो याथ कर्ण कर निखने करने से निकलती है तो चुंधान के स्वीक इस सब्सक्राइब कर दोते हैं उसको काधनीक वदाफ है उसको जो Annika की मानत्रा मजूद होती है ओर उसको हम सब्सक्राइबлов العव को अम दर स्कॉर्ण यहां पर हवाइं को आपको मिलेगा देग्रस्थानी चेत्रों में जहां पर हवा से उड़कर बिटी यानि के रेट की कड़ें इकस्तां से दुरस्थान पर जाती है जा चाक्रप शिला वगयर का निर्माड होता है कुछ नेचुनल प्राइटिक सन रश्ना होती है प्राइट मिलेगा तो वाइब वारा एक लेटा से दूसरे थार पर पहुंचे विद्धा वातोर मिजा कहला थे जल वारा होता तो जलोर मिदा चिक है तो यहां पर समझेगा अगला है सब्सक्राइट मिल्दा पाया जाता है और सबसे झालबर मिल्दा प्राती में होती धिक्ना अगला करते प्रकार का बताए गया था पहला गुरुपिले जल बताएं जो प्रकार कर्शक सकती की वजह से जमीन के बहुत नीचे चला जाता है और तीसरा बताए गया था आधिता जल जो की मिट्टी में यानि मिर्दा में आधिता के रुपे में देमान आती है वो आधिता जल कहला जाए जिसको नमी भूखे सकते हैं तो यहां पर यह कहा रहा है कि मिर्दा जाती से पौदे अभी जड़ों द्वारा असोसित करते हैं तो जड़ों की जड़ों को अगर ज्यादा कात दो तो पौदों की जड़े पानी को असोसित नहीं कर पाती है मिर्दा पर्दन के लिए पौदा लगना बहुत ही आवश्यादा है यह सब प्रसुल परिक्षा में आते हैं क्योंकि मिर्दी को जड़े जगर कर रखती है और इसको तूपने नहीं देती है इस वज़े मिर्दा अवर्दन के लिए पौधा जब पौधा काट लिए जड़ा को जड़ा लगाएं तो जवें से बचा रहे है इत तो मत्यार मिर्दा में जलदार की शंता तर्वाधिक होती है यह तर्वाधिक ऑगते हैं सब्सक्राइब करता है अनला बूल करने वाला उल्धा करने वाला उल्दा करम अधीयान सब्सक्राइब करने की छंपता बहुत हुती है बहुत अधिक होती है और यह क्या करता है सर्वादी को बढ़ता भारता यानि कि सपोर्ट जाओं ज्यादा भूती है फिर देखें पौदों के विद्धी तथा मिद्धा से पूर्शन करतों को और शोपसर सर्वादी होता है उसका प्रियेश मान चे दसमिलों शून इस साफ पांच अधिक प्रस्नाता है और आप देखें होंगे एक सेले करके जैसे आप रह सकते हैं एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ नो दस ज्यारा बारा तेरा और चौदर तीक ना तो यहां पर साथ से साथ से पहले अमली होता है यह तक कि समझ लेजिएगा साथ से पहले अम है और यह जो वहता है यह सीन होता है यह जो हुता है यह जो है बसारी को का मारय करते है और नो देखिए कर जाथ तो आप दुनों तखी को दिमाग में रखिएगा पी यहां पर देखिएगा जैसा आप्षान किलेगा वर्षे घर्मा है तो पौजे के वित्ती दता मिर्दा से पोशक करतों तो आउशोसा सरवाजी पी अर्जमान छे दत्कुनों शुनिस से साथ दसकलो माज मुर्दा है अही नहीं नहां के पोई आपने लोगा जिते को से नहीं सबस्क्राइब एकर का जाता है ऑनको केल सी या कैल सी कौषS का जाता है मतलब रंस पत्यों इंता है तो सव श Speats में पा देक्का या परक्तिकों करता है अभिया दिएगा कॉल इवान अकम परजी वी अमर बेड़े और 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 जीवी है और यह परजी कौन कौन से पोदे है परजीव क्या होती हैं दूसरे पोधे पर उठने वाले पोधे परजी दोन नठाएं है तो पढ़्मूर यह बस्तम्र परजीव करने अब माईको राइजय कहळा आपको बताए गया है एंडोट्रोफिया और एंडोट्रोफिया एंडोट्रोफिया में क्या होता है जड़ जो होती है धरातं के अंदर जाती नहीं है एंडोट्रोफिया कहते हैं और जब भी कवक्ल जड़ अंदर नहीं जाएगी उपर ही रहेगी और उपर रहना और सहना सीख जाएंगे और खुले गया नेट आइंटिस डाई हुए और ब्रोसेरा पोर से पॉधे हैं घटवाडी ही होता है तो घटवाडी तो यह सब क्या है यह सब की भक्षी पॉधे और यह नहीं प्रसनाता कि भक्षी पॉधे की लोगों क्यों खाते हैं और यह नहीं इक रिए कंतलनों की ब्रोसेरा पॉधे के लेख से लिए कि बहुत अतरो मिलटन है यह सब नोट करिएगा चले किस प्रस्णों की चर्षा कर लेते हैं यह कुछ परिक्षा में पूछे गए हैं तो बहुत जान से अध्यान करिएगा जो भी आपको पढ़ाया गया है लेकिन इसके प्रस्णों का दिवीदन हो जया ताकि एक आइडिया लगी कैसे प्रस्ण परिक्षा में फूछे गए तो पहला प्रस्ण देखिएगा पादक प्रिधी के लिए सबसे उप्रिम प्यार बजली तो बजली आपने देखा था कि कड़ों के व्यास के आधार अगरव लिए प्रडाब करते हैं कि उमिल्क्री अगरा प्रिर्था नभी तो सबसे अच्छा अंसरु का सबसे उट्प्र की सबसे उटियों मिल्की होती थोशक तक के लोटों के लिए नठों अगर देखेगा वन के पेरों की छाड़ों का रूपते हैं या उगे-उगे मिलते हैं कवक, जीवाडू, लाइकेन, जाड़ी बहुत सारी विद्याटी कवक करना चाहेंगे लेकिन जिल्टू नहीं लाइकेन एक होते हैं जिनकों काय सकते हैं सभी पर्यावरण के सुचक भी माने जाते हैं लाइकेन तो जब लाइकेन की मिलतिव होने लगती है तो समझे वाइड प्रदूसर होने लगता है आपके लिए पेड़ों की छाड़ों के चाहड़ों पर हपुंदी जैसे वाइड वाइड कलर के आप में देखा होगा वाइड वाइड कलर के उग जाते हैं तो लाइड के उते हैं आपके नमी कहता है। नमी कहते हैं विए पलिखवाया गया है। यहां पर नहीं होगा होलाड विएक तक होगर आपको बताए होगें यहां पर देके चिसाड एक बरण होता है। चिसाड, तो होलाड क्या होता है, होलाड मतलब होता है कि मिल्दा में पस्ति जल की कुल माक्रा, यह होलाड होता है, और चिसाड क्या होता है, पाउद्भू ग़ारा, आवशोसित, जल यह प्राव के जल, यह क्या होता है, यह चिसाड होता है, और एक किकाड बढ़ भी होता है, किकाड को करते हैं, पाउद्भू ग़ारा, आवशोसित, ना या जानि वारा जल, इक है, तो यह आप समझेगा, यह होता है, मिल्दा के जल में है, किकाड बढ़ा में, आप चिसाड कहते हैं, अर जो जल पाउद्धे और शोसित नहीं करते हैं, जो देग तो आप समझेगा, प्रदा माफसी जली फुल मात्रा वोलाड कहला है फिर अब बालु पोध्र की सस्तान पर उखने वाले पौधे होते हैं चर्टान पर बिलकुल लए साहलोद भी दोंगे जली परसिते में जलोद भी दोंगे बजरी तथा रेख में बिलकुल सही बजरी तथा रेख में, बेकार सक्त भूम में भी नहीं होगा, तो बजरी तथा रेख में यहाँ पर जहाँ बालू वाली मिल्की होगी वहाँ, बालू को भी पौदे होगे हो, ठीक है, तो यहोग आप पोर्शन से कोर्रेलेट कर पा रहे होंगे साहिं को, अब देखिए मिल्दा में उपर्सित अप्षईत होते, कारवनी पदा अप्षु क्याकत, अच्छे मतलब होता है, नस्ट होकर के, तो कौन नस्ट होगा, जी जनतू नस्ट होंगे, या जो सड़े गुले पौदे होंगे, वो सुक्ष में दीवो जवारा नस्ट होकर के हुमस बनेंगे, तो यही पर कहला है, जिसको क्या कहते हैं, तो च्छारण कहते हैं, बिल्खुल नहीं, मिल्दा अक्सिस्त भिनयोगा, आर्कार्णी करते ही, एक अर्वनी करत्व होते हैं, यूमस कहलाते हैं, बहुत ही इंपोर्टन प्रस्टन है, यूमस तो बार बार परिक्षा में जाते हैं, तो आप इस उख्यान रखिएगा, अब या पर समय स्थादा, अधित वर्षा में बारी वर्षा होती है, अता वहां पर बन होते हैं, तो आप देख पाते होंगे, उश्व कट्वन्धी वर्षा बन बहुत ही फेमस है, जहां पर जैग विवित्ता सबसे ज़्या जाते हैं, तो आएसे जगां पर कौन सी वर्ष्पतियां होती हैं, धास बन बिल्कुल गलत हो जाएगा, पड़पाती बन बिल्कुल गलत पड़पाती मतलब कर पतजण वाले बन जोपनी पतियां इरा देते हैं, मर्वस्तन योग के हैं, सदा हरित बन या सदा बहार बन कह सकते हैं, तो ये उश्वकटबंदी वर्षा बन का या उश्वकटबंदी वर्षा बन का एक प्रकार भी था, तो यहां पर जो आदम वर्षा होती रहती हैं, वहां पर कैसी बनस्पतियां होती हैं, सदा बहार बन उते हैं, सदा बहार बनस्पतियां जो हमेशा सांगर हरे भरी रहते हैं कभी भी अपनी पुद्धी को नहीं गिराते हैं ऐसी बनस्पतियां हमारी क्या कहिए ऐसी बनस्पतियां कहिए सदाहार सदाबहार बढ़ती है वैसे बहुत सारे बनेशी तोषबन है उश्कटबंदी बन है सीत बन है और आप देखते हुए टैगा बन टुंड में पाई जाते हैं तो यहां पर टुंडरावन टैगावन सभी बनों को समझेगा उसको बायों वारे चेप्रमें मने पखाया है अग्रा परसुं देखिएगा धुरी शेत्रों में में लिकित में से कौन सीमाकारी कारत की गुमितारी बाता है तो सी दुरी शेत्र कौन-कौ से हैं दुरी शेत्र में पृष्वीत वगर दो भागों में बाट दें दो गोलार्द है तो उत्तरी गोलार्द और दक्ष्री गोलार्द तो जो उत्तरी गोलार्द और दक्ष्री गोलार्द होते हैं उसमें नब्रे दिगली वाक्षान को होते हैं वहां पर उसको दुर्व पर पर प्रकास की उपस्तिती में कारी करता हूँ वहां पर नहीं पाई जाता है क्योंकि प्रकास भी नहीं पहुंच पाता हो जो प्रकास नहीं पाता तो वहां पर तापमान हमेशा ठंडा रहता है इस वजह से ठंडा बर फीला रहता है और इस कारण से आप देख पा रहे हैं कि वहाँ पर गुद्ध्या नहीं गुद्धिया नहीं कर पाते हैं दुरुविय शेत्रों में ठीक है तो यहां पर देखिए प्रकास भी उत्तरदाई है पवन का यहां पर कोई रोल नहीं है तो पावन हम सभी एग्णॉर करेंगे यहां पर सूरी का प्रकास और तापमान एक अठासी यह हमारा करेक्ट आजसर हो जाएगा तो देखें बचों यहां पर कितने अच्छे अच्छे प्रस्ति परिक्षा में पूछे गए हैं ऐसे बहुत सार प्रक्रिक्षा को इप उठाएगा तो यहीं प्रसंद सब्सक्राइब मिलेगा कि पारिसित्की वड़का सबसे पहले प्रेयो कौन क्या था तो और नहीं से रहे कर यह कहीं पेमील जाता है और कप किया था 1870 में तो आप देख पार होंगे कि कैसे आपको important questions मिले हैं और कैसे आपको chapter पढ़ाए गये हैं तो में करते बच्चों class बहुत अच्छे लगी होगी notes बनाते रहिए अच्छे से note करते रहिए ताकि correlate कर पाए क्योंकि कोई चीज जो ऐसे आपको facts note करवाए जारा है बतायारा वैसे आप भी facts note करके notes बनाई है ने था जब आप परिक्षा देन कर रहा है तो आप उसको appreciate करिए और उसको note करिए आपका काम आसान कर देते हैं आपको उम्मिद कर दें बच्चों इसी इनी वातों के साथ आपको मेरी class बहुत समझ में आई होगी पसंद आई होगी आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद notes बनाते रहिए एक बार फिर से क के लिए कल्यानि कर दो गए आपको में आपको में आपको बहुत के पिर से क्या अपको